कि जो यह वीडियो मैं बना रहा हूं काफी प्रीमिम वीडियो है and over here we would talk about retracement कैसे इस retracement strategy को आप समझ के basic market के format को समझ के कैसे daily basis पे जबर्दस profit जो है आप daily basis पे बना सकते हैं पहले जो है मिसका एक sentiment जो है समझ लेते हैं basic market में retracement basically होता क्या है अगर मैं आपको दिखा हूं let's take XYZ example मैं लेता हूं एक XYZ particular stock है and उसका price जो है 100 पे है ना वो 100 पे से जो price है सुब्स सवानों बजे हमारा market खुला वो almost 11 बजे तक जो है आपका 100 पे से जो है 90 पे आ चुका है so basically I'm sure in case आप market में पुराने हैं खिलाडी है आपको कुछ time हो गया तो आप you already know कि market में basically होता क्या है अगर कुछ चीछ 100 पे से 90 पे आई है I'm sure lot of new people will just वह अपना ना आफ देखेंगे ना ता वह सिधा market में क्या करेंगे वह भी short कर देंगे I'm sure आप भी उनमें से एक हो सकते हैं लेकिन आपके short करते की साथ ही basically होगा क्या market अगर आप 90 पे आगया है अगर आप 90 पे short मारेंगे तो market जो है आपका दुबारा से उपर की तरफ जो है जाने लग जाएगा so basically यहां पर क्या condition होती है यहां पर everybody starts getting upset you will start getting upset and you will say that साला चोर बजार है यहां पर सब चोर बजारी ही चलती है so guys one thing you have to understand is this six this का सौर पे से नबबे तक आना is called market का fall and नबबे रुपई से लेके पिचानवे तक जाना is called retracement so this is not basically चोर बजारी this is called market का structure मैंने अल्ट्रा टक का आपके लिए मैंने चाट लिया है and over here I would try to tell you कैसे जो newbies है वो market में कैसे फस्ते है and कैसे जो retracement अगर आप समझते हैं कैसे एक जबर्दस profit कमा सकते हैं so let's take an example market ने यहां कहीं 33.60 से high जो लगाया वो लगाया 4208 का इतरे दिन हो गए now basically अगर हम यहां पर देखते हैं कहीं तो यहां से जो है आपका market ने आपका यह जो है high लगाया यहां पर कहीं आपका top बनाया अब basically होगा क्या लोग जो पिछले से देखेंगे लोग देखेंगे कि market जो है आपका ultra tech जो है दिन बदिन वो उपर ही जा रहा है तो newbies क्या होंगे newbies जो फसेंगे 41.62 तो आपके position लेते के साथ ही basically market में हुआ क्या let's let's draw it again आपने entry ली 41.62 पे market जो आपका नीचे आ गया वो गया 38.19 विच मेंस यहां कहीं जो है हमारी हिम्मत जवाब दे जाती है and we think कि भाई मिर से बहुत बड़ी गलती हो गई and I made a wrong decision and market जो है चोर बजा रही है so basically this is what इसे कहते है market का retrace करना now just think about it इसके पीछे retrace करना क्या है क्यों होता है इसके पीछे कई कारण होते हैं इसके पीछे overbought oversold ये भी the most important thing जो आपका stock market में चलता है जितने बड़े-बड़े players हैं जितने पुराने players हैं because अगर आप market को समझने की कोशिश करेंगे तो market is only about overbought and oversold जैसा कि मैं अपनी previous video में बताता है हूं market आपका जो आज जो particular stock any xyz stock की talk about जो आज उट रहा है आने वाले आप दिनों में देखना वो किस गंदी तरह से नीचे गिरेगा and आज की time पर कोई भी stock जो नीचे गिर रहा है आप आने वाले दिनों में देखेंगे वो ऊपर उठेगा so basically यहां क्या हुआ यहां you would feel like कि मुझसे गलती हुई आप यहां पर कहीं जो है loss अपना book करेंगे and market जो है आप यहां पर देखेंगे कि market ने इतना बड़ा top लगा दिया now you would feel like कि मेरे निकलते ही मेरी किस्मत ही खराब है basically it's not about किस्मत खराब it's all about understanding market का structure and market का behavior so let's say कई बंदों ने यहां कहीं जो है buy की position यहां जो बंदे रोके अपनी position caught दी थी जिन्होंने loss book कर लिया था उन्होंने देखा market ने फिर से भागना start किया market उन्होंने फिर से यहां पकड़ लिया अब आपके फिर buy करते एक साथ basically होगा क्या market फिर डाउन आजाएगा and you would feel like कि भाई यहां तो सारा जो सीन है सिर्फ चोर बजा रही है और कुछ नहीं है तो basically market का structure ही ऐसा होता है market would always retrace इस तरह market में कुछ waves होती है this is called one wave one this is wave two this is wave three this is wave four this is wave five so five तब जाके आप यहां देखते हैं basically इसमें हम क्या कर सकते हैं now at least now you have the idea जो market retrace करता है एक चलते हुए trend में market का जो trend रहेगा वो उपर की ही तरफ था but basically इसका नीचे जो आना था it is called retracement अब इसमें जो retracement को है आप कैसे trade कर सकते हैं आप इसमें इतना mark कर सकते हैं कि आप पहला जो इसका top है उसको कही न कहीं gauge कर लीजिए यहाँ पर जो market ने अपना high लगाया था it was 4154 so कहीं न कहीं जब market नीचे retrace करके आता है and उसके बाद जब यह high तोड़ता है तो यहाँ पर कहीं न कह नहीं आप एक buy की position बना सकते हैं and stop loss आप कहां लगाएंगे stop loss आप लगा सकते है recent low के नीचे का which means अगर आप देखते हैं third wave जो हमारा रहता है it's a biggest wave and यहाँ कहीं अगर आप entry लेते हैं तो stop loss आप इसके नीचे लगा के आप D जो है bull right जो है अपना trade कर सकते हैं basically it's all about understanding the market it's all about understanding market structure and behavior because होता क्या है अगर आप if you know about retracement level let's let me just show it to you market में कुछ जो levels हैं जो आज की time में काफी जबर्दस जो है काम करते हैं now let's say market ने जो यहां से low से जो high लगाया है वो कितना लगाया 41 51 now you would see that this is Fibonacci retracement level यहां पर आप देखेंगे market ने जब high लगाया उसके बाद जो है market because basically होता क्या है यह होता क्यों है now just understand this जिस बंदे ने यहां कहीं 3400 के आसपस buy किया होगा do you think कि वो बंदा जो है 41 48 पर भी लेके बैटा रहेगा lot of 80% 70% 50% जो population है वो अपना profit book करेगी and profit book करने के बाद basically होता क्या है जो price जो है वो नीचे आता है वो कहां तक नीचे आता है इसमें हमारे तीन जो होते हैं Fibonacci retracement में there are three levels golden levels which are very important one the first one आपका जो होता है it's 38.2 just second आपका जो होता है 50% का retracement third one जो होता है 61.8 का retracement तो basically अगर आप यहां कहीं देखते हैं जब इसने इस low से 33.59 से high लगाया इसने 4160 का यहां पर हम previous जो जहां से जो rally start हुई थी वहां से जहां जो आपकी rally खतम हुई है उसको देख रहे हैं तो basically अगर आप देखते हैं तो इसने 38.2 के आसपास आकर एक bullish engulfing type की candle बनाई which actually indicates कि आगे आने वाले time में यहां से reversal आ सकता है so people who have knowledge about market people who have knowledge about structure जैसा कि हम अपने courses में बताते हैं कि कैसे आप एक structure को देख के आप एक buy की position बना सकते हैं कैसे बड़े-बड़े investors के साथ कैसे बड़े-बड़े banks के साथ just looking at market का structure and candlestick आप उनके साथ trade करके एक जबरदस profit कमा सकते हैं so basically this is called retracement एक चीज का नीचे से उपर तक जाना वापस उसका 50% यह 61.8 तक आना फिर वापस से उपर जाना is basically called retracement and यहां कहीं अगर आप देखें तो market में retrace करके फिर से जो उसका structure है